Hello everyone and welcome back to my channel. And आज की इस video में मैं आप लोगों को ये वाली स्किन ब्राइटनिंग वाइटनिंग लाइटनिंग वाली बहुत ही सुपर्ब वाली mulethi प्लस haldi चंदन सब कुछ मिक्स करके और एक बहुत ही बढ़िया सी सोप बनाना सिखाने वाली हूँ। सो उसके लिए डेफिनेटली video के एंड तक बने रहें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। सोप बनाने के लिए सबसे पहले हमारा इंग्रेडिएंट होगा सोप बेस, जो कि आप अमेज़न से या किसी भी वेबसाइट से खरीद सकते हैं, या फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप बेस्ट रेटिंग वाला सोप बेस खरीदें ताकि आपको अच्छे रिजल्ट्स मिले। और यस, ये इस तरीके का क्रिस्टल क्लियर टाइप का होता है। और जब तक हम अपने इंग्रेडिएंट रेडी करते हैं तब तक के लिए मैंने यहाँ पे पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया ताकि हम डबल बॉयलर वाला मेथड यूज़ करके अपने जो सोप बेस है उसको मेल्ट कर सकते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे यूज़ किया है mulethi का पाउडर, वाइल्ड टर्मरिक एंड ये चंदन, मुल्तानी मिट्टी, एलोवेरा जेल और बहुत सारी चीज़ें। तो मैं जब मिक्स करूँगी ना तब आपको आराम से सिखा दूँगी। ऑलिव ऑयल है ये वाला, और ये विटामिन ई की कैप्सूल है और 1 टीस्पून, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अल्प्स गुडनेस का mulethi पाउडर यूज़ करा है, जो कि मैंने 4 टीस्पून के करीब लिया है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में आराम से। और mulethi का आपको पता ही है, स्किन वाइटनिंग ब्राइटनिंग के लिए बहुत ही बेस्ट वाला इंग्रेडिएंट है। तो इस तरीके के इंग्रेडिएंट अगर आप लोग अपनी स्किन पे यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो दूसरा इंग्रेडिएंट हमारा यहाँ पे है haldi, जो कि अगेन अल्प्स गुडनेस का है और 1 टीस्पून मैंने यूज़ करा है। और यहाँ पे 2 प्लस थोड़ा सा एक्स्ट्रा टीस्पून यहाँ पे चंदन का पाउडर यूज़ करा है और 1, 2 एंड हाफ, ओके सो 2.5 चम्मच मैंने यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी का यूज़ करा है। तो अभी इन सारे प्रोडक्ट लाइक इंग्रेडिएंट को मिक्स करना है अच्छे से, क्योंकि लाइक ये फिर बाद में अच्छे से मिक्स नहीं हो सकते, अभी पहले ही कर लेना अच्छी बात होगी। तो अभी जैसे ही इनको लाइक अब हम अगली प्रोसेस करेंगे, उससे पहले हम अपना जो सोप बेस रेडी किया था हमने उसको, जो पानी जो है हमारा बॉईल हो चुका है तो वहाँ पे रख देंगे ताकि अपना जो सोप बेस है वो मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पे मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। तब तक के लिए हम बाकी इंग्रेडिएंट डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने एलोवेरा जेल लिया है। एलोवेरा जेल को हम डालेंगे इसमें, मतलब बाद में और डालेंगे, लेकिन अभी थोड़ा मैं आपको बता देती हूँ। 2 टीस्पून डाला है, बाद में और डालेंगे जब ज़रूरत पड़ेगी, तो अभी के लिए ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पे ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ मैं, और ये अरोमा मैजिक का है 1 टीस्पून। ओके सो यहाँ पे 2 विटामिन ई की कैप्सूल डाल दिए हैं। और कैप्सूल को मतलब अगर लास्ट में थोड़ा सा बच जाए तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसका ये निकालना मुश्किल हो जाता है। तो इसको अगर अपने उल्टे हाथ पे इस तरीके से प्रेस करोगे, दोबारा से बता रही हूँ, लाइक this, तो जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा तो वो निकल जाएगा। आप अपने हाथ पे यूज़ कर सकते हो। ये मेरी एक ट्रिक है जो आप लोग यूज़ कर सकते हैं। या <laughs> और ये है बादाम का तेल, जो कि मेरा मतलब वो सीसी है ना, मतलब बादाम वाली जो बादाम रोगन ऑयल होता है ना, वो पता नहीं कैसे मतलब उसमें क्रैक हो गया था, तो फिर मैंने ना उसका जो ऑयल है ना वो इसमें ट्रांसफ़र कर लिया था। सो मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून के करीब बादाम रोगन ऑयल डाल दिया है। अभी इन सारे प्रोडक्ट्स को लाइक हम इंग्रेडिएंट को मिक्स करेंगे एंड तब तक के लिए हमारा सोप बेस भी रेडी हो चुका है, जो कि आप लोगों ने अभी देखा मेल्ट हो चुका है आराम से। तो अभी अच्छे से इन सबको मिक्स करने के बाद हम अपना जो है एक अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें गुलाब जल भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया है। और मैंने इसको मतलब बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं किया है, क्योंकि मुझे पता है कि अभी सोप में जाने के बाद ये आराम से मेल्ट हो जाएगा। और इसको ज़्यादा नहीं चलाना, थोड़ा सा चलाना है, मतलब ये जब तक ये थोड़ा सा मतलब एकदम अच्छे से मिक्स हो जाता है तब तक ही। मैंने इसलिए इसमें गुलाब जल नहीं डाला क्योंकि जब ये सोप बनेगा तब ये बहुत ही मतलब एकदम लाइक कड़ा कड़ा ऐसा ऐसा नहीं बनेगा, अच्छा बनेगा। तो क्योंकि इसमें ऑयल यूज़ किया है ना, तो उसकी वजह से ये बिल्कुल भी ऐसे हार्ड वाली सोप नहीं बनेगी। सो सभी चीज़ों को डालने के बाद ये कुछ इस तरीके से लाइक एक रबड़ी के तरह ये साबुन बनेगी, लेकिन आपको ये खाना नहीं है, ये आपको अपने फेस पे लगाना है, अपनी बॉडी पे लगा सकते हैं, आप जैसे चाहे वैसे यूज़ कर सकते हैं। आप फेस पे दिन में 2 बार भी यूज़ कर सकते हैं, एक बार चाहे तो एक बार भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी बेटर रिजल्ट आपको मिलेंगे। तो मैंने यहाँ पे लाइक जो ग्लास होती है ना डिस्पोजल वाली, तो वो मैंने ली है, उसमें मैं अपनी जो सोप है उसको ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और मैंने 4 में ट्रांसफ़र, मतलब एक सोप का जो एक टुकड़ा लिया था उसमें मैंने 4 बना दिए, तो 4 आराम से बन सकती है आपकी भी सोप। एंड ये है फाइनल लुक। इसको फ्रीजर में हाफ घंटे के लिए रखोगे या आधे घंटे, मतलब 1 घंटे के लिए आराम से ये हो जाएगी रेडी। और उसके बाद ये पिघलेगी नहीं, आप ऐसा नहीं सोचेंगे कि मतलब आप बाहर रखेंगे तो पिघल जाएगी। काफ़ी खूबसूरत अच्छी बनी है और इस जो ग्लास का डिज़ाइन है ना उसकी वजह से ये फ्लावर जैसा शेप बन गया है इसका, है ना। तो साथ ही साथ मैं आपको एक डेमो भी दिखा देती हूँ कि आप कैसे यूज़ कर सकते हैं इसको। तो मैंने थोड़ा सा सोप को वेट कर लिया है वाटर से, एंड then अभी डायरेक्ट मैं अपने फेस पे यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी बॉडी के लिए अलग सोप रख सकते हैं, अपनी फेस के लिए अलग रख सकते हैं, या दोनों को यूज़ कर सकते हैं, मुझे नहीं मालूम, आप जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं, ठीक है। आइज़ पे भी यूज़ कर सकते हैं, no chemicals, no paraben, no silicone, nothing in it, और आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। ओहो, क्या रिजल्ट्स मिलने वाले हैं, आप देखते रह जाओगे। आप बस 7 दिन यूज़ करो और मज़े करो। <laughs> या इस सोप को ज़रूर से बनाइए, ट्राई करें एंड मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपने कैसे इसके रिजल्ट मिले। तो मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye everyone.